सर्बिया के घने चंगलों में इंटरनेशनल माफिया का राज है हर तरफ सुरक्षा के करें इंतिजाम किये गए हैं क्योंकि आज यहां उस खास हत्यार का सौधा होना है जिससे पूरी धरती काम उठेगी और यह सौधा यूरोपॉल की पुलिस के चीफ और रशियन माफिया निकलस डियो के बीच होने जा रहा है निकलस डियोर आ रहा है सर आवाज की पहचा निकलस डियोर फिंगर प्रिंट सर रेटिनल स्काम सर एंट्री कोड ब्लाक पर मिलकर अच्छा लगा मुझे भी पैसों का इंतजाम हो गया है तुम वो हठियार लेके आए हो कि नए हाँ बिल्कुल ये रही पैसे लाए की नहीं इस वक्त पैसा इंटरनाशनल बैंक्स के बारा अलग अलग अकांट्स में ट्रांसफर हो रहा है ड्राइव अनलॉक हो रही है इस चीज की कीमत पंद्रह हजार करोड यूरोज है तुम्हें ये कहां से मिले इसको बिखवाने वाला खुद बहुत बड़ा सीक्रेट एजेंट है साथ कॉंटिनेंट्स 196 कंट्रीज 120 सरकारे और 18 आर्मीज इस छोटे से वेपन को खोज रही है एक बार ये पैसे मेरे और उसके अकांट में आ जाएं फिर ये ड्राइव तुम्हारी ये पैसे तुम टब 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 नहीं रिकाल पाओगे जा तक इसका कोड मुझे नाइट आओगे वो कोड भी तुम्हें वो सीक्रेट एजेंट ही देगा सिक्यारिटी को टाइट करो आखिर ये कौन सा वेपन है जो देखने में इतना छोटा है फिर भी इतना कीमती है जिसको बचाने के लिए इस इलाके को तीन सिक्योरिटी जोन में बाठ दिया है पहने घेरे में प्राइविट सिक्योरिटी है और दूसरे घेरे में रूस की ब्लैक हॉक प्राइविट आमी है जिसकी नजरों से इन दर्रों से लेकर दरकतों की उचाईयों तक कोई नहीं बच सकता और फेर है तीसरा घेरा, इसमें एक खूखार आतंकवादी संगटन के गॉरिल्ला है, ये है एके, काउंटर टेर्रिस्ट टीम के खास मेंबर, नौ मिनिट में खेल खतम, फ्लाक हॉक टीम लीडर, सब अब भी एरिया, ठीक है सर, पैसा ट्रांसफर हो गया, थर्मल इमिजिंग सेंसर, ख्लीम, हथियार तुम्हारा, और पैसा तुम्हारा, तुम यहां अंदर कैसे आए, तुम यहां अंदर कैसे आए, तुम जानते भी हो, मैं कौन हूँ, मैं सुब्रमान्यम स्वामी हूँ, यूरोफोल का चीफ, मैं हू निकलास डेयार, रस्यान तुम वीं, एब उलभी हूँ, तुम यहां ऑतुम ऎकलास, निकलत बाइ रूकां को नहीं मर्ता हूँ, गया हूँ, पचर्छें दने, झालना चंद आरो, जोट्यावग ठूलि! जही होगा है Ha!! वहां के इचिपा हम ना! उसमेट रहे हैं तुस्रे को अच्छे साँ! उधर भी देखाओ! जान तरफ भूड़ों से! शूट! पॉन है ये, जो ना तो करता है गोलियों से, और ना ही डरता है आग से. याए दस्टार्म इस हेड़िट यूवाई! सिक्यारडी, फुरे इलाके को खेर लो! जी के साँ! वो आई हो, कौन हो तुम? मैं कौन हूँ? कौन हूँ मैं? मैं कौन हूँ, इसका फैसला मैंने ही करता. जो मेरे सामने खड़ा होता है, वो करता है. या तो मैं उसका तुश्मन हूँ, या पर तोस्त. बार्गे बाल, बार्गे बाल! एक्च्चों! अपने घुटने ठेक दो बस दो मिनट और भाले बुरी दुनिया तुमारे खिलाफ हो जाए खालात मुश्किल हो जाए और चीख चीख कर तुमसे कहे कि तुम बुरी तरह हार चुके हो घुटने ठेक दो निल जाए मगर चब तक तुम्हें अपने आप पर भरोसा है तब तक कोई भी कहीं भी और कभी भी तुम्हें हरा नहीं सकता Never Ever Give up Charge Counter Terrorist Squad UN की एक ऐसी बॉडी जो FBI, CIA और Interpol से भी ज्यादा ताकतवर है उन्हें किसी को भी मारने का हक है Report Sir, खबर मिली है सर्विया के जंगलों में Private Army और किसी अंजान व्यक्ती के बीच भारी लड़ाई हुई है उस अटाक में Europol Chief Subramaniam की मौत हो गई है लेकिन वो वहाँ क्यों गया था ये पता नहीं चला है Satellite और Weapon Camera के फुटिज से हम सारे Criminal Database में उस किलर के चेहरे की शिनाक्त करने की कोशिश कर रहे हैं, Sir Sir, Drug Mafia Records में भी कोई information नहीं है और किसी भी terrorist organization से connection का कोई रख़ नहीं है, Sir कमाल का Military Survival Instinct है तुम लोग अलत डेटाबेस चेक कर रहे हो ये कोई criminal नहीं है ये हम में से ही कोई एक है A well-trained military person हमारी organization में जो कोई भी इसके age group का है उन top agents को ये visuals फिजो If I'm right, जिसने भी इसके साथ training ली होगी वो जरूर इसे पहचान लेगा टीम, विदेश में अपनी खोज को छोड़ कर यहीं से खोजना शुरू करते हैं CTS के 2400 सेनिकों की डीटेल्स यहां है उन सब को इन visuals से match करो उनकी एक list बनाओ और नज़र रखो ये खबर Counter Terrorist Squad की एक खास टीम को भी विली ये है माइक एके इसका तीसरा मेंबर है शौन जिसका निशाना अचूक है और इसका चौथा मेंबर है आरियन सिंग जिसका दिमाग कम्प्यूटर से भी ज्यादा तेज चलता है एके Counter Terrorist Squad की information के मताबिक एके किसी mission के तहट मारा जा चुका था लेकिन अचानक उसके सिंदा होने की खबर ने पूरे CTS को सकते में डाल दिया है इन्हें यकीन है कि इस attack में एके का हाथ है लेकिन इन्हें ये नहीं पता कि उसने सुब्रामनियम को वहाँ ढून कर क्यों मारा और इतनी बड़ी आर्मी किस को बचाने के लिए थी इसलिए एके के बाकी साथियों को यहाँ पूस्ताश के लिए बुलाया गया है हमें किसी भी कीमत पर उस एके को 24 घंटे के अंदर ढून निकालना होगा कम आन हारी आप दाट्स इंपॉसिबल मंदूक से निकली हुई गोली को पगड सकते हैं लेकिन उसे नहीं आरियन, चीफ स्ट्रटिजिस्ट सर, माइ टीम सर सर, सर, सर सर, भरत, सर अगर दुनिया में किसी इंसान को ढून ना हो तो इस से बहतर बुक कोई नहीं है हमारी टीम इसी बुक को फॉलो करती है इसका 12 पेज पढ़ने से पहले ही हम अपने टागेट तक पहुँच जाते हैं 12 पेज तक जाने की जरूरत नहीं है बस दूसरा पेज खोलो, वो मिल जाएगा ये बुक लिखने वाला वही इंसान है जिसे आप बेसबरी से ढून रहे हैं अगर वो आपके सामने ना आना चाहे तो उसके करीब जाना भूली जाओ छे महीने पहले हुए एक मिशिन के दोरान हमें लगा एक ही मारा गया लेकिन जब उसकी मौत के खबर सुनी तो मुझे बहुत दुखवा क्योंकि वो मेरा चान से प्यारा दोस्त था मगर उसने जो गदारी की है वो मेरी दोस्ती पर धबबा है अब वो नहीं बचेगा ये मेरा वादा है सर उसे ढूरने की जिम्मधारी हमें दीजे सर आरियन मैं तुमारी सिंसेरिटी, एक्सपीडियन्स और टैलेंट से बहुत अच्छी तरह वाकिफ हूँ एके को पकड़ने के लिए तुमसे अच्छा कोई नहीं हो सकता मगर तुमारी और एके की बहुत पुरानी दोस्ती है विल दैट बी अ प्रॉब्लम नेवर सर यूरोपोल के चीफ के मर्ड़ा के जुर में मैं उसे ढोड निकालूँगा सर ट्रॉस्ट में हो ना हो वो यूरोप में ही कहीं है एके ऐसा इनसान था जो दोस्तों का चिकरी था और दुश्मनों का काल एके और आर्यन दो जिस्म एक जान थे काउंटर टर्रिस्ट स्कॉड में इन दोनों की दोस्ती की मिसालें दी जाती थी इन पाँचों ने एक टीम में रहकर ऐसे ऐसे मिशन कंप्लीट किये थे जिन्हें करपाना नामुम्किन था एके यानि अजे कुमार जिसे दुनिया की हर गन को चलाने में महारत हासिल थी तुम अदर देखो जंगी तोपो के बीच वो शेर सकता हिलता था थी चमान कमान को गो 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 अससर अच तुम मेरे पीछ थै पूरथो ज़्या मॉर्ण। यह देखो हम यह से अंदर कुसेंगे माइकल शूट शून ये तरसी बार में तुम्हें बचा रही हूँ मैंने तो तुम्हें पचास बार बचा है हम यहाँ एक दूसरे को बचाने नहीं आए तुम जानते हो हमें हमेशा कौन बचाता है हम पांचों की दोस्ती और कौन है बहुत अच्छे लेकिन इस मौत की जंग में वो मस्ती के पल खोज लेते थे एके की शक्सियत सब पर भारी थी जंग का मैदान उसके लिए वो कम्पूटर गेम था जिसे वो सोते जाकते कभी भी खेच सकता था आज से छे महीने पहले औस्ट्रिया में एके के घर पर उसकी बीवी ने एक पार्टी दे रखी थी टोसा लोजा पर एक पो मिर्ण गड़ और ऐक या तेबल इडली डोसा ओरडर तड़ो पलेट आपके लिए फ़ए प्लेट चे जलती करो कई भी यह मेरा ईजर खाने रलग जाए ओडऱ्र रेड़ी है को प्वेक लिया रागइ नहीं माम आपको बाहर गल्ले से बैठता है चाहिए आप यह क्या कर रही हैategल का रही है ओरड़र एक्वाड़र ऑड़र अर्ड़र आरड़र अहां ऑड़र लिको इडली पांच पॉंगल फांच दोसा पांच पुरी पाच, रवा पाच, मसाला डोसा पाच, रवा मसाला पाच, और इडली भी, जल्दी गरो आ गया, आ गया, इडली लेके आ गया अका पेल पादे के लिए अलो, हाउस यो फूद मैं, आ यू लाइकि इडली लेके लिए खाईए, खाईए जी आपको, मैं और लेकर आओ, चट्पी खाईए ना अंकल, अंकल, अंकल इस्ट बेस्ट अंकल आउन, वाच, वाच, वाँ सत रिं सिदो जाए जा कर दबा टेबल को अडलो यह, माम लीज़ा रोजलीन दूवाँ मैheit को प्रखास करो दाप म lif dal इंगम चेक्क माँजर पॉबेलो ब्लीज जिल्दी जाओ अबskी न्यक modelling प्यार का बुखार, बाहर कर रहे हैं किस्टमर ओर्डर का इंतिजार, बबली मेरी यार, क्या हमने कभी नहीं किया प्यार, बताओ इने, इस उबलते पानी की तरह, अंदर के इमोशन्स को भी कंट्रोल में लाना चाहिए, बबली डांडी मार कर गंचली, बिल्कुल नहीं, य इसे दिखा रहे हैं, जैसे पांच बहीने से अलग हो, कितने दिन अलग रहे हैं, उससे फर्क नहीं पड़ता, किस से अलग रहे हैं, उससे पड़ता है, ओहां, दोकी थी एक बज़िदार फ्रेम कहादी, चलते हैं बाहर मैं और तू, करने दो इनको गुटर्गू, प्यार मैरिड कुपल को विश करने के लिए प्यार और शादी के बारे में टिपस देने के लिए हमारी रागनी मैम से अच्छा और कोई नहीं हो सकता, मैम मैं मैं क्या कहूं लोग कहते हैं कि पती और पत्नी को एक साथ जीने के लिए समझोता करना होता है मगर मेरा मानना है कि जीने के लिए समझोता नहीं एक दूसरे का भरोसा ज़रूरी है यही सच है तालियों की आवास से तो मैं भूली गई कि मुझे क्या बोलना है I'm stuck एक पत्नी के रूप से इस वक्त इस पल अपने तन अपने मन और आत्मा से जो सुगून और खुशी प्यार सैटिस्फेक्शन मुझे मिला है भगवान से मेरी दुआ है कि वही सब कुछ तुम दोनों को भी मिले कि अज़े तुम्हें तुम्हें ताप लेंग्वेज बदा कर खालति की अब तुम्हें कम और थप थप से ज्यादा बात करती हो अज तो तुम् पार्टी में शागे हैं वो सब इंफ्रेस करने के लिए कहा या जो कुछ कहा वो सच था आज तक मैंने अपनी पूरी जिंदगी में इतना बड़ा सच बूलने की हमत नहीं के और ना ही कभी आगे कर पाऊंगे मेरे लिए तुम्हारे साथ रहना खुशी नहीं है क्योंकि मे तो फिर वादा करो अगले तीन महीने तुम मेरे साथ रहोगे रैड अलट का मतलब मैं अच्छे से जानती हूँ आप जाने की तैयारी कीजिए आप जाने की तैयारी कीजिए आ बताओ क्या खत्रा है यह बर्लीन में आभ भूकमप 8.5 लिक्टर यह नैरोबी में आभ भूकमप 7.5 लिक्टर यह सिधनी में आभ भूकमप 8.7 लिक्टर यह एरिया साइजमिक जौन के बाहर है यह आप भूकमप आने का कोई चांस नहीं यह हुआ कैसे अब ही बताता हूँ माईक इसकी बज़ा है निलाकों में जमीन के नीचे छुपाई ये तीन ब्लूटोनियम बॉम हैं इसे कहीं से भी उपरेट किया जा सकता है और जिस चीज से इसे उपरेट किया जाता है उसे वेपन ड्राइफ कहते हैं मौझूदा पावरफुल न्यूक्लियर बॉम के मुकाबले इसमें पूरी दुनिया में भुकम पलाने के लिए सो गुना ज्यादा शक्ती है ये तीनों वेपन्स इंटरनेशनल वेपन माफिया के कबसे में हैं इस मैनमेड अर्थक्वेक को दुनिया के हर कोने में करवाने के लिए मेडिकल कमपनीज और कंस्ट्रक्शन कमपनीज पैसा लगाती है क्योंकि भुकम के बाद जो नुकसान होता है उसका फाइदा इनहीं दो कमपनीज को होता है देया मर्डरर्स समझ गया जब इन वेपन्स को जमीन के अंदर दफना कर ब्लास्ट किया जाता है तब ही होता है मैनमेड अर्थक्वेक बाहर से देखने पर ये बिलकुल असली भुकम लगता है अभी जो भुकम जकार्ता में आया था वो भी इसी की वज़े से था इसके पेचे किसका अथ हो सकता है उसका कुछ पता नहीं है लेकिन इतना पता है कि एक वेपन ऑस्ट्रेलिया में तो दूसरा ज़र्मिनी में दफनाए गया है और वो कभी भी भट सकते है किसी भी प्लूटोनियम वेपन को डेटोनेट करने से पहले सीक्रेट कोड लगता है वो कोड उन्हें कहां से मिला एक कम्प्यूटर हैकर की मदद से उन्होंने सीक्रेट कोड हैक किया हैकर? नाम नतार्शा ठिकाना बलगेरिया उम्र 21 साल इसी के पास उस वेपन का कोड है ये जानते हो भी हम उसे ट्रेस नहीं कर पाए उसने जकारता वाला बॉम डेटोनेट कर दिया लेकिन ये पता नहीं चल पाया है कि इतनी कम उम्र की लड़की इस इंटरनाशनल माफिया के बीच कैसे पहुंच गई और अगले दो वेपन को चलाने के कोड भी उसी के पास है इसमें टेररिस्ट और बिजनसमें शामिल है अगर ये न्यूस बाहर लेख हुई तो इस बात को लेकर वर्ल्ड वर्ट थ्री हो सकता है CIA के चार लोग, FBI के पांच लोग, Interpol के तीन लोग ये सारे लोग नताशा को पकड़ने गए थे मगर इनमें से कोई भी जिन्दा वापस लोट कर नहीं आया कब जाना होगा मुझे आने वाले 50 घंटों में अगर हमने उसे ढून कर नहीं निकाला तो इस दुनिया को बरबाद होने से कोई नहीं पचा सकता दुनिया भर की सीक्रेट सर्विसे से लेकर इंटरनाशनल माफिया तक सब इसे ढून रहे है ये लड़की जिस किसी के भी हाथ लगेगी वो फैसला करेगा कि इस वेपन को ब्लास्ट करना है या डिफ्यूज अब ही तक तुम सिर्फ मौच से लड़े हो मगर अब तुम्हें वक्त से भी लड़ना है खयाल रखना मेरे तोस्ता अजरू नया असाइन्मेंट अभी जाना है ना बुलिट टूफ जैकेट रख दी है गन, होल्स्टर सब पाकर दिये हैं तीन जोडी कपड़े भी रख दिये हैं काफी होंगे ना क्या तुम्हें इस बात से थकलीफ रही होती है कि तुम्हें ऐसे आद्मी से शादी की जो 2400 गंडे ड्यूटी करता है हर पत्नी को चिंता होती है कि उसका पती अपनी ड्यूटी से घर आएगा की नहीं मगर जब ये सोचती हूँ कि ये काम सर्फ मेरा पती कर सकता है तो खुद पर गर्व महसूस होता है और आप पर भी इस डर और गर्व के बीच में अपनी जिंदीगी जी रही हूँ आपने वादा किया है ना इस मिशन को पूरा करने का किया है तो फिर आप जरूर पूरा करेंगे आप जो कहते हैं वही करते हैं मैं कितना काबिल हूँ ये मैं नहीं जानता वगर अपने मिशन को अंजाम दे कर ही मैं लोटूँगा यह जो यकीन तुमने मुझे पर रखा है यकीन ही मुझे हर दिंग चीतने की दाकत देता है एके आज तक हम दोनों के लिए प्यार सिर्फ एक एहसास था लेकिन अब उस एहसास में जान आ गई है और वो मेरी कोख में पल रही है कि अब बेटा आप्व भूल गये क्या मुझे तुम है क्या पपा आपको लगता था ना आपका अपको एकदम पपू है लेकिन यह पपो पास हो गया है आपको यादे में बचपन में पुलिस पुलिस खिलता था अब मैं सच में बड़े फिल्ड कमांडर के साथ काम कर आपको मेरे तैलेंट की तारिफ करनी पड़ेगी कैसे मैंने भीड में आपको पैचान लिया आपके साथ काम करने का सुनहरा मोकम मुझे मेरे दोस्तों ने दिया है लेकिन पता नहीं कर दो जाएगा अच्छा सब को फाफड़े बाटा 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 जाएगा अच्छा सर हमारी इंडिलिजन्स रिपोर्ट के हिसाब से पता चला है नताशा पेस बदल के पूरी दुनिया में घूम रही है और आपने बोला नताशा यह है अब मैं क्या बोलूं सर कॉफी बोला है नताशा के सारे विज्वल्स जो सीची टीवी फुटेज से मिले हैं उसे पाइल है सुनलिया गाइस जो बोला है वो जल्दी करो हूँ है है यह क्या रागनी है जब मैं सामने था तब क्यों नहीं बताया अगर सामने बताती तो आप बहुत खुश होते और हर पतनी का सबना होता है अपने पती के चेहरे पर ऐसी खुशी देखना लेकिन अगर बता देती तो आप मिशन पर नहीं जाते है और वो मैं बिल्कुल नहीं चाहती थी यह मिशन आपके लिए जतना जरूरी है उतना ही मेरे भी है श्याम को डॉक्टर के पास जा रहे हूं वहां से कॉल करती हूं ठीक है हम रेडी है सार ठीक है नताशा के जहरा इस वाले में सो टका मैच यह मैच रहे है इसमे में अज्य का मैच रहा है उर इसमें साइटका मैच रहा है सर तट सीओन इसी चगे पर नताशा को बार बार देखा गया है कि अपर्टन लैंडमार को इस रोड जैसे की एरपोर्ट नई सर्ट्राम स्टेशन्स नई स्कूल्स नथी मॉल्स ना सर्ट अब्स चांशी नथी कैस तरफ को हॉस्पिटल है हा सर् प्रिंस्टन होस्पिटल यहां का सबसे बड़ा होस्पिटल for you mister thank you Princeton Hospital right get well soon thank you uncle good morning morning स्टाफ की पूरी लिस्ट चाहिए right away बीज मिनिट के अंदर यह सारे डॉक्टर्स कॉन्फरेंस रूम में होने चाहिए apps yes sir दोखापचेन बोलो no sir sir पैसे की चिंता मत करो सब के लिए मंगाऊ ना पैसे मैं दूंगा हम दावत के दोखेतर भेज दूंगा apps दोखापचेन प्लीज okay sir it's a wonderful day right कि आपको खुशी नहीं आप जिन्दा है आप सब डॉक्टर्स हैं लोगों को बजाने का महान काम करते हैं आपको मेरा प्रणाम मेरा भी आप लोगों को इस महान काम के लिए जलाम हो मेरा भी एक पेशा है अगर लोगों की जान बचाना आपका काम है तो उनकी जान लेना मेरा काम है जिसे कोई ढूंड नहीं सकता उसे ढूंड निकालना जिसे कोई मार नहीं सकता उसे मारना यही मेरा पेशा है जस तरह मैं आपके काम की रिस्पेक्ट करता हूँ उसी तरह मैं चाहता हूँ कि आप भी मेरे काम की रिस्पेक्ट करें आपके सामने जो लाप्टॉप रखे हैं उसमें गिमें जाएगी तीस सेकंड तक उसे ध्यान से देखिए जंटलमन तकलीफ के लिए माफी चाहता हूँ आप लोग जा सकते हैं आप लोग जा सकते हैं डोक्टर अलफ्रेट सर दो कैपेचिनो एनके लिए पीस दूसरा कैपेचिनो डॉक्टर साप के लिए था मुझे लगा मेरे लिए है अलफ्रेट अगर मेरे बास टाइम होता तो ये कैपेचिनो आराम से किसी कॉफी शॉप में बैट कर पीते और वहां मैं तुमसे पूछता कि क्या तुम इस लड़की को जानते हो फिर तुम कहते ओहो मैं तो इसे नहीं जानता ये तुम अपने स्टाइल में कहते हैं फिर मैं अपने हिंदुस्तानी स्टाइल में पूछता और तुम्हें बताना पड़ता अप्स हमारे बस कितना टाइम है तुम मुझे बिना पूछे ये तैयारी काप कर डाली फोकस फोकस तुमने देखी कि अब प्लास्टिक सरजरी के लिए तुम्हारे पास आई थी बोल रहे हाँ आई थी दर के बारे इनके आवाज ने निकल रही है डॉक्टर इस गेम को कितनी जल्दी समझ गया नेकिन अबी तो मेरा गेम हो जाता सर और मेरी तो अभी साधी भी नहीं हुई है बच्चे भी नहीं है क्या आपने प्लास्टिक सरजरी की थी है बोलो काका बोलो उसका चेरा बदला थाओ क्या ठाड़ा के साथ जल्दी खिलाओं ना बोलो प्रश्टरी भी सुन के मूह में पानी आग्या ना है सर्जुरी के बाद अब वो कैसी देखती है बोलो बोलो काका जल्दी से बताओ बैंदेश निकालने से पहले ही वो भाग गई वाग गई मैं नहीं जानता अब वो कैसी दिखती है मैं उसका चेहरा नहीं देख सका सर मैं बिलकुछ सच कह रहा हूं मुझे छोड़ दीजिये मे नगाड़े पाजाना यह मेरी दिक्शनरी में नहीं लिखा है आजा पपू ए सार अप्पू बोलो मेरे दोस्त आ थिंग अम नताशा तक पाँचने वाले हैं बहुत अच्छे अच्छे उसके फोटो मिली जो 20% मैच होती है वह उसका नया चेहरा है वह उसका नया चेहरा है उस लोकेशन को GPRS कोट के साथ पिंपॉइंट करके मुझे टैक करो अब हमें इस नया चेहरे को टूँखा रहे हैं इस मिशन के लिए मुझे इनको कुछ सिखाना पड़ेगा फीक्ट है अभी सिखाता हूँ आसुन मझे ऐसा क्यों लग रहा कि तुम कुछ कहना चाहते हो बिलकुल सर कैसे काऊ समझ में नहीं आ रहा है कोई बात नहीं जैसे खड़े हो उसी पोज में कह दो सर टॉप शिक्रेट बात के लिए पि इस्तेमाल कर रहे हैं आपके फौण में बैल इस नहीं तो मुझे बोलते हैं दस का चोटा रिचार्च करा देता है सर इधर फौण रिचार्च नहीं होगा इतर तो रिचाज होता है सर, आप बहुस है आपको तो सब पता है, सर यह का कर रहे हैं सर, मेरी पेंटिंग अच्छी नहीं आती है, सर, दिन की चौथी कॉफी पी रहे हैं, शुगर बढ़े गा हो, हुँँँच्च्छ स्पीड पलाओ, स्पीड पलाओ, स्पीड पलाओ, यह सर, चलो जल्दी करो, वक्त काम है, अमनों जिसको ढूपता है यह वही है, हन्रेट पसंट वही है यह, शुगर, शुगर, शुगर मिलेगी, सर, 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 वो उधर रोकडा क्यों रखा है, मैं मुफ्त की कॉफी और टॉफी कभी नहीं खाता, क्या सर, आपने इतना बड़ा कांड कर दिया, और हमारे खिलाफ अंदर 11 सबूत छोड़ दिये, कल पुलिस आएगी, केस होगा, मुझे जेल में डालेंगे, पेपर में छपेगा, वो पेपर अमदाबाद जाएगा, मेरी साधी नहीं होगी, सर, तो इस सरफ आजा, उस तरफ आने से साधी हो जाएगी, क्या, वो पैसा छोड़ा उस पे, कप के एंडल पे, हर जग हमारी उंगलियों के निसाने, सर, अब इधर आना प मैं सुसू करके आता हूँ, और एके जा पहुंचा क्रोएशिया की सीमा पर, जहां पर अलबेनियन ग्रूप था, मोटा भाई, इधर क्यों आए है, अब यहाँ पर करभा होने वाला है, अब यहाँ पर कर लिया, इधर डांडिया खेलेंगे, सर, लो इसे पहन लो, है, सर, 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 मैं पपा से जगडा करके अमदावाद से इधर तक आया हूँ, पपा ने बोला धंडा कर, मैंने बोला हाँ धंडा करूँगा, लेकिन विदेश जाके है, आप तो धंडा चालू होने से पहले बन करा रहे हैं, सर, यहाँ तो मुर्दा भी रास्ता बता रहे है, यह सब लोग कौन है, इन सब को देख के मुझे बहुत डर लग रहा है, सर, चालो ने पासा जाए, सर, इंसान तो ठीक, इधर कुत्ते भी भयानक है, किसी एकात कुत्ते ने मुझे काटा ना, तो पूरे 14 इंजेक्शन लेने पड़ेंगे, वो भी अमदावाद जाके, इध सर, एक और सूपर पावर टैटू की जरुवत है, करालू, है, कुछ तो बोलिया, सर, अच्छा, इधर बास्केट बॉल खेलने आए है, पहले बोला होता, बड़े मैदान में ले जाता ने, तुम्हे याद है ना, यह क्यू आए, तो जो मैं बोलने वाला हूं, बोल दो, अच मिनिट में इनका बास अगर सामने नहीं आया, इन सब की खोपडियां फोड़ दूंगा, यह खोपड़ी, यह फुटबॉल नहीं यह खोपड़ी है, इसे कैसे फोड़ेंगे, है, है, सच में फोड़ेंगे, बोल देने, एक मिनिट हो, सर, हालो पपा, अलपेस कुमार पटेल बोलो चू, है, सर, वो तो मेरा सौटफोम है, मैंने आपसे कहा था ने, के वीदेश जा के आपका नाम रहो सन करूंगा, अब चार लोगों को भेजो मेरी अर्थी उठाने को, है, पपा, अलपेश गुमार पटेल, इन से कह दू क्या, कही दे, है, इनको मेरे मन की आ ओपाइगे, तो हम तब आएगे भाइगे, ऑप्र, यू मैंने कहा थे तुने नहीं कहा थे, आप रहले कहा, वही जो तुने नहीं सुना, हुँनगा और विखो, टूम तो तुमारा नहीं तुमारे ब essent है उसको भेविलाओ, मैं तो बुलाओ, स्नाफ्सनानि युक्ण नही आपो, गेट को अच्छा जबान का करूछू सर् हमारे देश में बॉस तमंचे से नहीं तमाचे से काम लेता है लोका कि अलेड़ कि खिली नहीं हें has the जिसका गगा गगाintend कायो! कि याले अचा अभेश अवहें त कि जिसक बाँ धिले गगाgado मिलैं कि अभागा बसल अभाएphon हुगुग ऑथ सर ये क्या कर दिया आप यहां से जिन्डा नहीं जा पाएंगे अभी तो मेरी साधी भी नहीं हुई सर इसको पूल, टेंशन मतले, टेंशन लेगा तो बीपी बढ़ेगा और बीपी बढ़ा तो खून का फ्लो बढ़ेगा क्योंकि मैंने इसकी टांग की नस काड़ दी है यानि की फिमा और लाट्री अगर पंद्रा मिनिट में इसको मेडिकल टीट्मेंट नहीं मिला तो ये जैन्नूम में चला जाएगा तेरे पाफ सिर्फ एक रास्ता है या ज़कून बहरा उस जगे को अपने हाथों से टाइट पकड़ तो शायद पंद्रा मिनिट की जगा बीच मिनिट जी लेगा अबे सोचता क्या है एक सवाल का जवाब देने के लिए इतना टाइम काफी है बता इस लड़की के बॉइफ्रेंट को कहा चुपाया है तुम जिंदा नाइट बचोगे नाइट चोड़ूगा तुम्हे अबे टाइट पकड़ टाइट पकार ज़र जल्दी करना टाइम बहुत कम है मेरे पास नहीं टकले के पास बच के नहीं चापाओगे कितनी बार बोरो टाइट पकार बोल ना इस लड़की का बॉइफ्रेंट किदर है बताता हूँ सर ये बोल रहा है सर नाइस हमने ही किदनाब किया था चलो इस बात की तो तसली हो था हम नताशा को ढूण रहे हैं क्योंकि उस बाब फोड़ने से मना कर दिया था लड़की के बारे में पूछना चाते थे लड़के को मारा और वो लड़का तपक गया सर इधर जा रहे हैं सर दड़ा दड़ कोली चला आदे हैं वो लो जानों दे गरे हाँ बोला रहे हैं एके तुमने पूछा था न उस लड़की के चहरे का मैच कौन कौन सी जगहों पर स्पोट हुआ है यप डिटेल्स आ गई हमने उन लोकेशन को मार कर लिया है जिस जगह पर तुम्हारा टाइम चाड़ अभी सिंख हो रहा है तुम जिस जगह पर अभी हो उसके आस पास वो लड़की बहुत बार देखी जा चुकी आई उशूर अचाही अब की बात है रेचल 12 फरवरी 2017 अचाही सर पूछो के इस लड़की के बॉइफ्रेंट को कभी बंद करके यहां रखा था 12 फेबरी 2017 12 फरवरी 2017 हलो एक बेवोश बंदा है जिसके हाथ पर आपके हॉस्पिल का टाग है C-2386 C-2386 कार्डियोलोजी डिपार्टमेंट है सर अभी कनेक कर रहे हूं Thank you C-2386 यह पेसमेकर का कोड है पेसमेकर? हाँ इसको डिल में लगाने से हाथ रेट रेगूलेट होता है कि आप उस पेसमेकर के जरी उस बंदे को ट्रैक और लोकेट कर सकती है I can try A पेसमेकर ओफ है, पेशन्ट जिन्दा है या मैं बाद में फोन करता हूँ यही पेसमेकर इसके सीने में लगा हुआ था नटाशा एक कंप्यूटर है, और से कस्पेसमेकर को है करके यहाँ का पता लगा लेका लेकिन वह अंदर महीं आसकी जब इसकी मोत हुई तो पेसमेकर की भी मोहत होगी वो कंफ्यूज हो गई मैं पीछे एक पूछ रहा हूं सब आगे तो मोहती मोत है कम यह है जहां साय थे वहीं से जाएंगे यह तुझे बचा लेगी सर कैसी बाते कर रहे है आपको बताया था मेरे बच्चे नहीं है उपन तो ठीक है मिशिय का क्या सब कुछ बच्चा हैगा साच्छे कम अधिश्य को जैकेट में टाइम बाम है सर यह बाम नहीं है यहां से निकलने का पास्पोर्ट है अगर किसी ने कोली चलाई और अटोमाटिक ट्रिगर से हाथ हटा लेना बाम फट जाएगा यह पूरी बिल्डिंग राख हो जाएगी यह भाई लोग निकलो यहां की जुबान यह लोग बहुत अच्छे से समझते हैं क्यूंकि डर की क्या है कि प्लां किया हां करें, सर。 वेबसाइट को है काइट है, सर? भी है कारू? हाक कर के वस हाकर की ट्रेस करो. हाकिंग लिजनेद फ्रम इंडिया न अमेरिका. एस्टरलिया जापन रॉश्या, चाइन फ्रांस सर, इंडिया, अमेरिका, अस्ट्यया, जापन फ्रांस, हम सबसे पावाफुल वेपन यूज़ करेंगे लाव, यानि एश्क माइक, नताशा की बॉइफरेंट का ये फोटो लो और एक वर्चुल होलोग्राम बनाओ आप लोग अपने पुराने चस गेम को कंटिनियो करो I'll make the hologram ready अब अम इस वर्चुल होलोग्राम को भीडवाले एरिया में रखेंगे नताशा या किसी और को शक नहीं होना चाहिए ये सिर्फ एक होलोग्राम है जिन्दा आदमी नहीं पेसमेकर को अक्टिवेट कर दो ये बताओ कि पेसमेकर अक्टिवेट हुआ कि नहीं हो गया है सर, ओन करता हूँ चार एक्जिट्स हैं शॉन, एक्जिट ए, सिद, रिबोर्टिंग सार, रेचल, इन पोजिशन, शूटर वान ये तरफ, शूटर टू, बाई तरफ, शूटर सेवन, बाई तरफ नीचे, इन पोजिशन सार नताशा हॉस्पिटल के वेबसाइट को हैक करके, पेसमेकर के लोकेशन को लॉक कर देगी इलेक्ट्रोनिक कन्फरमेशन जहां हमारा वर्च्वल होलोग्राम होगा उस एरिया के सीसी टीवी कैमराज को हैक करके अपने बॉइफ्रेंट से मिलने आएगी वेज्वल कन्फरमेशन एके, इस एरिया के सारे सीसी टीवी कैमराज एक के बाद एक बंद हो रहे हैं अगर एके का इंट्यूशन सही है, तो नताशा यहां सरूर आएगी और हमारे चाल में फंच जाएगी खबर अच्छी है अब अमेंसे दुनिया भर में ढूणने की जरुवत नहीं ना उत्तर दक्षिन में ढूणना होगा, ना ही पूरब पस्चिन में मचली खुद हमारे जाल में फंचने आ रही है, लेकिन कहां रह गई एक है लगता है नताशा ने सीसी डीवी के साथ साथ इस एरे का पावर कनेक्शन बंद करना भी शुरू कर दिया है होलोग्राम बैटरी बैक अप पर चल रहा है, बस और दो मिनिट का बैटरी सब्पोर्ट बागी है इस एरिया में आए बिना वो पावर कर्ट निंग कर सकती, वो यहीं है यहां तीन-चार सो लोगों की भीड है, उन में से सौट-डेट सो लड़किया है नताशा इन में से एक होगी लेकिन कौन सी एक मिनिट में होलोग्राम बंद हो जाएगा नताशा यह देखेगी तो उसे शक हो जाएगा और वो भाग जाएगी बैटरी रुग जा, पांच मिनिट वहां फुट वाली लड़की को देखो हाँ वहां, वहां कहाँ 30 सेकंद में होलोग्राम बंद हो जाएगा कि में होता जाएगा क्यों टीम, तो सुम्थिंघ 20 सेकंद हैँ भाट भिघ्ट में होलोग्राम तेजिट वंगत्ट कीज़र लुंगर भाइब्वडया जलाम तरहएगा यह discussion रिंवे तंक्स। वटलांवे cannabis प्लांव्लांवे बौन्ड सिर्फ एक शख्स जहां ब्लास्ट हुआ है उसकी तरफ भागेगा वही हमारा टागेट नताशा है स्टे फोकस्ट पास कहीं चेडिया रीचल तुम्हारे लेट में गो गो खोके सार यह वह भागरे है भगड़ा उसे पखड़ा सर सबने वोट पैन रखा है अच्छी तरह ढूड़ो याप्ट जदुमसी ज़ूद यह कयो हॉ कम यह कर दो क्या रहा है हलो कम इन अपने करो मैं शाफिक आपड़ी आप डाटी यह वा जादिया विसी ठीक,टो! मैं घेर चुकी हूँ!! मैं सेर्या कष मोबाल नेटवर्क जाम कर देती हूँ!! यही है वन बिलन यृरो शीरी!! मूग भूग नवग पुकर्व लावसे!! Come on, let's move! उस लार की को पाका नहाए, चलो, चलो! मेरे बशेभरा हूहाई भॉज मेनाता है वहाँ के ऐिशेहारा हो कि अभरोष है ऐना झाल पकाड़ भूब रव risky जाल रनीजा कि इ तप ऊपना ने जा हमार। कि अर कर haya लेघर, को अपना है। कि कि अर्यून खेडर सभ्म हे, अब दो ध эфф팅! हे, तो आप पकटने जारे नताशा का पता चल्गिया जदी करो खाँ खाँ अ प्रप्र अ खाँ अंशा ना न मुंधि अज़न नीए ना ना ने पारतों इन नगाल मुंधिसे अ ना चाहिए है और नटाशा आगाजो आगागा जाओ जाओ गाई हालो बोलो रागिनी तुम ठीक तो हो ना मैं ठीक हूँ आज मैं बहुत बहुत खुश हूं दॉक्टर हमारे बच्चे की हार्ट बीट पहली बार सुनाने जा रही है आप सुनेंगे हाथ सोनूगा आप पका ठीक है अपना खयाल रखना सिर्फ मुझे ही नहीं आप तो किसी और को भी आपका इंतिजार रहेगा मैं हूंगा प्राइक चेर ढहे प्राइक प्राइक ज़े दिया ढां ग्यान आप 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 हैं? से अरहाएड़ और आँ स्थार अरहाँ अरहाँ से रहाँ उडत युण अरहाँ अर्ष युण अक्रीकर अच्छर लुगरी सिर्टाब अच्छराऊब थे से थे अज़ है कि तो च्रीकर बार बोड़े जिए पीडिये थे पांट अक्रीकर बन्टी है सबस्ते है अक्स्य क्रूब गोंधा यह खाओ मैं डर गई थी, इसलिए मैंने गोली चलाए मैं पैसों के लिए हाकिंग करती हूँ, I'm a hacker कंप्यूटर ही मेरी जिंदगी थी मेरे माबाप इस दुनिया में नहीं है, मैं बिल्कुल अकेली हूँ एक दिन मुझे एक लड़का मिला, Sam उसने मेरी जिंदगी पतल दी लेकिन एक दिन किसी ने मुझे पैसे दिये और एक कोड को हैक करने के लिए कहा और मैंने उसकी बात माल ली मुझे नहीं पता था कि वो किसी वेपन का कोड है लेकिन जब मुझे पता चला कि इसे जकारता में मैंनमेड अर्थ को एक करवाया गया है और उससे बेगुना मारे गए हैं तो मुझे बहुत दुख हुआ और जब उन्होंने मुझे ये काम दोबारा करने के लिए कहा तो मैंने मना कर दिया मुझे वो काम करवाने के लिए उन्होंने साम को किडनाप कर लिया मैं नहीं मानी तो उन्होंने साम को मार डाला मैं गुड़ेगार हूँ मैंने अपना चेहरा तो बदल दिया, पर अपना दिल नहीं बदल पाई हाल सर, एके, वो वेपन ड्राइव लेकर यहां जाओ, क्यों? क्योंकि चीफ ने कहा है, मैं बात करता हूँ, आने से पहले उस लड़की को खत्म कर देना मैं बादेर्फोन करता हूँ, क्या आप मुझे माहर डालेंगे सर, लेकिन मैं जीना चाहती हूँ, सर, मेरे पास सिर्फ दोनों वेपन को अक्टिवेट करने की ड्राइव ही नहीं, उन्हें टोटली डियाक्टिवेट करने की ड्राइव ही है, आपके ओगनाईजेशन के लोग भी इस वेपन ड्राइव के पीछे पड़े हूँ हैं, सर, और मैने ही चाहती, ये वेपन कर सकते हैं, सर, टाइम इस रुनिंग, वक्त बहुत कम है, मुझ पर भरोसा कीशे, ये रुको, ये रुको, ये के, हारियन, नताशा सच बोल रही है, वो निर्दोश है, मैं वो वेपन ड्राइव लेकर हैटक्वाटर जा रहा हूँ है, वाइसे डेक्टिवेट करेंगे, उ वो जो पहाड आप देख रहे हैं, सर, साटलाइस स्टेशन वही पर है, वहले हैटक्वाटर जाना, मुझे जा के चीफ को बताना होगा कि तुम पेको ना हो, कहल इस जगह पर कितनी देर तक ट्राफिक जाम था, मैं चेक कर के बता सकती हूँ, तुम ये करबा होगी, हाराम से, मैं किसी भी ट्राफिक क्यामरा को हैक कर के ये बता सकती हूँ, तुमारे बास हर ताले की चाबी है, क्या हुआ, इससे पहले यहाँ कोई जग पोस नहीं था, क्या ये ट्राप है, हाँ, आरियन, क्या हुआ, कैसे हुआ ये, मेरे दोस्त, इसके कीमत इंटरनाशनल मारकेट में 20,000 करोड यूरोस है, जानता है, दोस्ती के मुकाबले 20,000 करोड यूरोस बहुत ज्यादा है, तु मेरे पैसे हडपना चाता था, इसकी बॉड़ी में इतने छेट करो, कि चील कवए भी घाने से इंकार कर दें, हो, हलो, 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 दोस्त हो तो तेरे जैसा, जिसने अपने ही चाम देकर, दोस्ती के कीमत चुकाती, हलो, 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 कुछ तो बोलिए, हो क्या रहा है, आप ठीक तो है ना, हैपी जोनी है की, अगले जन में फिर मिलेंगे आप कुछ बोलते हैं क्यों नहीं सर्फ एक बार करें जो किया आप लॉट कराइंगे इस मेरी हातर कही है क्या आप लॉट कराइंगे जब भी आप वादा करते हैं तो उसे पूरा करते है वादा कीजे वादा कीजे कि आप लाट कराएंगे मैं लाट क्या हूंगा ये लो वेपन ड्राइव और बीस हजार करोड की डील फाइनल करो अब ये वेपन ड्राइव हमारे पास है इससे मेरे सारे सपने साकार होंगे हमारे अकाउन में बीस हजार करोड यूरोस होंगे और इन पैसों से हम दुनिया भर के पॉलिटीशिन्स बिजनसमेन और टेररिस्ट ऑगनाईजेशन को कंट्रोल करके राज़ करेंगे अब मेरी जीत होगी और मैं दुनिया पर दहशत का परिंदा बन कर मन राऊंगा और मेरी उडान के परों को कोई नहीं काट सकता पिछले तीन महीने तक एके अपनी मौथ से जंग लड़ता रहा क्योंकि एके वो शक्स था जो चाहे दुनिया इधर से उधर हो जाए वो धुरुपतारे की तरह अटल था दरिंद की भी इसके आगे जिंदा रहने की भीक मांगती थी एके की आखों में अब भी वो मंजर शीशे की तरह साथ था जब आर्यन और उसके दोस्तों ने एके को जान से मार ही दिया था अब उसका एक ही मकसद था कि वो ये साबित कर सके कि आर्यन हीरो नहीं एक आतंक वादी है कुद्रती ताकते भी उसके आगे सर चुकाती थी तो आर्यन क्या चीज था पिछले तीन महीनों में एके ने खुद को आर्यन और उसकी फोर्स से लड़ने के लिए तयार कर लिया है और तीन महीने बाद उस वेपिन डील के समय एके को वो मौका मिल ही गया और आज वो आर्यन के सामने एक चटान की तरह ख़़ा है क्या एके जानता है कि हमने उसे गोली मारी थी? उसे इसकी भनक भी नहीं है तुम यकीन है? सबूत क्या है? हम सब अभी तक जिन्दा हैं यही इस बात का सुबूत है अगर मेरा दोस्त हमारी असलियत जानता तो हम चारों की बॉड़ी बैग में भरके कहीं भेग चुका होता हमारे सीटीय सेफ हाउस से चुराया हुआ एकमेंट इस वक्त एके यूज कर रहा है उसके एक डिवाईस का जीपेईस काम कर रहा है बुल सा है इस जीपेईस का इस्तिमाल करेंगे एक हे कहाँ पता करो एक हे से उस वेपन ड्राइफ को लेंगे और इस बार बिना कोई खलती किए उसे मारेंगे सिर्थ से लेकर पैर तक उसके हरेक हैसे को नोच नोच निकॉलेंगे और फिर उन्हें चलाएंगे उसके नाम की हॉलिका चलाएंगे और फिर उसकी जली हुई राख को हवा में बहा देंगे हमें उसका ठेकाना मिल गया रेचल और माईक, तुम दो मुऺः आज तक हमने जो भी टेरिरिस्ट अटाइक किये, जितने भी बॉम ब्लास्ट किये, स्मॉगलिंग से जितना भी पैसा करें, इन सबसे कीमती आने वाला एक घंटा है, क्योंकि यही आने वाला एक घंटा हमारे किस्मत का फैसला करेगा यह एक electronic contact lens है, जो तुम वहाँ देखोगे, उसे मैं यहाँ देख पाऊँगा आरियन, तुम्हें साफ सफ दिखाई दे रहा है? हाँ, बिल्कुल साफ साफ, यह एक audio device है, जो भी तुम वहाँ सुनोगे, उसे मैं यहाँ सुन पाऊँगा आरियन, can you hear me? क्रिस्टल क्लिया, जानते हो सबसे बड़ा हथियार कौन सा होता है, हम्, पक की दोस्ती, सोच समझ के इस्तमाल करना लेट्स किल एके, एके, एके एके, माइक इस हीर, वर आई यू एके, यूर फ्रेंड माइक इस हीर आरियन, थर्मल इमेज मिल रही है? साटिलाइट लिंक हो गया और थर्मल इमेज मिल रही है एके, किसी भी वक्त तुम्हारे सामने आ सकता है, लुक अट यू राइट हाई, एके, रेचल, माइक, कैसे हो तुम लोग? हम सब ठीक हैं, एके, तुम्हें इस हलत में देखकर बहुत तकलीफ हो रही है हम यहाँ पर है, इस बात की खबर ना तु चीफ को है और ना ही बाकी टीम मेंबर्स को तुम्हें यहाँ से सुरक्षित और सही सलामत ले जाना ही, आरियन का प्लान है उसे ने हमें यहाँ बेजाए इस वक्त हमारे लिए सबसे जरूरी है आपकी बेगुनाही को साबित करना तुम दोनों को एक बार फिर देखकर कितने खुशी हो रही है मैं बयान नहीं कर सकता आज के बाद ये लड़ाई तुम्हारे अकेले की नहीं है एके, हम तुम्हारे साथ है स्वीट हाट, अपना एमोशनल अत्याचार बंद करो पूछो से, वेपन ड्राइफ कहा है? अच्छा, वो ड्राइफ कहा है? अंदर है आओ मेरे साथ उसकी आँखों में बिलकुल मत देखना पीचे चलते रहो अपने दिल की धड़कन को काबू में रखो, उसे शक नहीं होना चाहिए क्योंकि अगर उसे तुम दोनों पर जरा भी शक हुआ तो तुम दोनों वापस नहीं लौट पाओगे एक बार वेपन कोट देख चाहे तो फिर बिना हिच की चाहे उसका काम तमाम कर देना माइक, प्रेचल, जिन्दगी में कई कॉमबाट्स, कवट अक्शन्स, क्लोस कॉल मिशन्स और लडाईया लड़ी है मैंने मागर जिस लड़ाई की, अब मैं तैयारी करने जा रहा हूँ, वो सबसे अनोखी होगी पट दिस वन इस डिफरेंट डिफरेंट मतलब, ऐसा क्यों कह रहा हूँ? आज तक हुई हर लड़ाई में, मेरा जो विरोथी था, वो मेरा दुश्मन था एफ यह, यह, क्या रहा है है अगर इस बार जो लड़ाई होने वाली है, उसमें विरोथी मेरा तोस्त होगा सर, थालब अलिमेचिंग नहीं दिखाए ते रहे हैं सर, आवाज नहीं आए हैं सर, आप कुछ दिखाए भी नहीं दे रहा हैं इंफारेट रडिएशन बहुत जादा है सर, इस अ कप्ली सर्वेलेंस ब्लाकाउट सर, गेट बगग दिखाएशन शॉन, ओके सर, वो नहीं भुसा, उसने हमें भुसाया है, वो छुपा नहीं है, गात लगा कर बैठा है, हमें मारने के लिए जानते हो, दुनिया में कौन सा दुश्मन है, जिसका तुम सामना नहीं कर सकते, धोका खाया हुआ, एक सच्चा और सखमी दोस्त स्वाथ टीम को जल्दी टरनल के अंदर भेजो, सेंड मी दा ब्लूप्रेंट अप दा चानल राइट नाव उस गुभा की लंबाई 40 किलोवीटर है, और अंदर जाने का एक ही रास्ता है, मगर अब वो बंध है अगर एके ने इस जगह को चुना है, तो बाहर निकलने का रास्ता या फिर कोई न कोई एक्जिट प्लान सरूर होगा एक्जिट डोस कितने है, तैनल के ब्लूप्रिंट में काफी कन्फूजन है, दिरिस नू एक्जिट पॉइंट, मुझे अस त्राइम के कंस्ट्रक्शन ब्लूप्रिंट दिखाओ, देखो, इसमें साथ रास्ते हैं और इन में से कई रास्ते अंडर्ग्राउंड ट्रेन ट्रैक से जाके मिलते हैं, यही है उसका एक्जिट प्लान और यहन, माईक के फोन से कोई कॉल कर रहा है एक एक आई काई कॉल होगा, और इसे ट्रेज कर पाना मुश्किल है बोल दोस्त प्यारे दोस्त, अगर तु सच्चाई के लिए लड़ता और हक से मांगता, तो अपनी चान तक दे देता मैं तेरी बंदोग से निकली हर कॉली ने इतना जखम नहीं दिया, जितना तेरे धोके ने दिया याद है आज तक कितनी बार तेरे लिए मैंने अपनी चान जोखे में डाली है, कि तु एक बार मेरे लिए अपनी चान नहीं दे सकता तु जिन्दगी जीना भी नहीं जानता, और पूरी दरह से मरना भी नहीं जानता तुझे आज ना है, इसलिए ढाल बनकर हमेशा दिर्या आगे खड़ा रहा लेकिन तुने मौका पाती, मेरी पीट पर तलवार भूगती तु इनसान नहीं है दुनिया में जितने भी देश हैं उनको सिर्फ उनकी सरकार नहीं चलाती ड्रग माफिया, वेपन जीलर, ये दोनों भी चलाते हैं इनमें पॉलिटीशिन, बिजनसमेन, गवर्मेंट ओफिशिल, आतंगवादी संगठन भी शामिल है मैं अब उन सब को कंट्रोल करूँगा मैं अपने फाइदे के लिए सारी दुनिया के हर कोने में युद्ध शुरू करवाऊंगा धमाके करवाऊंगा, अटाक्स करवाऊंगा और इंडिया जैसी डिवेलपिंग कंट्रीज में मैं नैश्रल कलामिटीज के बाद नए मारकेट्स क्रियेट करवाऊंगा तुम जो खाओगे, तुम जो पिऊँगे, तुम जो पहनोगे, तुम जो दबाईया लोगे यहां तक कि जो न्यूस सुनोगे उन सब पर अब मेरा कंट्रोल होगा मेरा और बस मेरा जिन्दगी में दो चीज़ें कभी मत खोना जनम देने वाले माता पिता और जान देने वाला वफादार दोस्त और दोस्त को तुने खो दिया अब हम दोनों के बीच जंग शुरू हो चुकी है जब दो आर्मी आपस में लड़ती है तो उसे जंग कहते हैं मगर जब आर्मी एक आदमी का पीछा करती है तो उसे जंग नहीं शिकार कहते हैं तेरी आमी मेरी किसमत का फैसला नहीं करेगी मेरी किसमत मैं खुद लिखता हूँ जैसी सोच वैसी सिंदगी तेरे पास आमी होगी मगर मेरे पास तुझे हराने का मकसद जब मकसद सही हो तो भगवान भी साथ देता है कौन सा भगवान जस तरह बंदर इनसान के रूप में बदल गया उसी तरह भगवान का रूप भी बदल चुका है पैसों में दूसरा वैपन तो मैं ही ब्लास्ट करूँगा मगर उससे पहले तुझे मार डालूँगा समझे मेरे प्यारी दोस्त अब तक तुने मुझे दुश्मनों पर भारी बढ़ते हुए देखा है लेकिन खत्तार दोस्त से लड़ते पहली बार देखेगा वो सख्मी शेर की तरह और भी खुंखार हो गया है लेकिन वो मुझे दुनिया का सबसे अमीर आदमी बनने से नहीं रोक सकता अब वक्त आ गया है जहां उसके घुसे की आग को इस्तमाल किया जाए अगर इस आग को थोड़ी सी और हवा दे दी जाए तो वो खुद ही जलकर राख हो जाएगा एक काम करो उसकी पत्नी को चांद से मर दो दुनिया के टॉप माफिया को खबर करो कि उसके टुकडे टुकडे कर दो जब वो देखेगा तो बॉखला जाएगा और गलती घर बैठेगा यही तो हम चाहते हैं उसकी पत्नी की मौत ऐसी हो कि मौत भी डर जाए हमारे आदमी एक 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 घर के चारों तरफ तैयार खड़े हैं एक ए घर के करीब भी नहीं आसकता रागनी घर में अके लिए बहुत बारिश हो रही है अब तुम लोग घर जाओ ची के लिए के लाहmbू हिए निए के लोगे लोगे मौत ची के लोग झाँ खाया code I 不या कहां देख निए variety के लोगे भी आव जोगे लोगे तो मंझा के लिए बार हो बार बार देख वन आसको लोगे भी पाराव याल आनाव कर दो दो कि अ कर दो कर 75'M-2 कि अ अ कि अ दो मटड़ों कि अ. आप क्ष़्च कि अ कि कानल दुम्लुक एकी एके की वाइफ को विक्टोरिया स्ट्रीट में देखा गया है सर हमारे एजेंस उसका पीछा कर रहे है सर हमें के का इंतिजार कर रहे है प्राइवेट के लिर्स उसके नस्दीख है नेगेटर वो काही नहीं दिस इस फन शत्रंज के खेल में और मसाएगा चेक मीट मेरे दोस्त हाई रागनी कैसे हो कहा हो उसे वो फोन कहां से मिला ट्रैक दो फोन ट्रेस द कॉला ये सो ये बात करने का वक्त नहीं पीशे मुड़ कर देखो मुझे बगणने के लिए वो तुमें चारी की तरह इस्तिमाल करेंगे वो हर तरफ पहले हुए तीस सेकेंड में हम इस कॉल को ट्रेस करेंगे कमाउन गाइस कॉल कहा से रही है पता करो जल्दी जैसा मैं कहता हूँ ऐसा करो सोचो मत उठो और लेफ में जाओ सर वो वहां से निकल रही है इस फोन के जहरी है वो लोग मुझे ट्रैक करने की कोशिश करेंगे जल्दी से लोकेशन ट्रैक करो 30 सेकंड मोर हमारे पाफ सिर्फ 10 सेकंड है बात करते पक तुन 30 सेकंड में कॉल टिसकनेक हो जाएगा लेकिन पैनिक मत हो ना वर्स स्टेटिस 15 सेकंड जल्दी रहो ठीक सर तन सेकंड मोर जैसे कॉल टिसकनेक हो तुम रुक जाना ठीक सुनिये सर एक प्राबलम है फोन टिसकनेक्ट कर दिया हाँ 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 हेलो गुड जब रागिनी वी डिडिट चलते रहो लेफ्ट की तरफ हाँ ठीक वो दूसरे फोन से बात कर रही है सर ये फोन उसे किस ने दिया इस कॉल को भी वो ट्रैक करने की कोशिश करेंगे इंकमिंग कॉल की लोगेशन पता कर आओ सर तीसरे पेलर के पीछे चुप जाओ रागिनी स्टे देर वहाँ चितने भी सीसी टीवी कामरा से उनकी फुटेश दिखाओ स्टेश चितने टीवी कामरा एंग माराक था सूंकर στο कैमरा राइट में खुंद तो भाहरा आजाना ऊके और 17 वो भाग रही है वो भाग रही है वो उसे गाइड कर रहा है मूव राग ही इने चलते ही रहौ पतालगों पता लगों चल्थी Sir, तीन सेकेंड अर्ड Hello? Sir, हमारा कनेक्शन तूट गया Hello? अपसिट साइड में ट्राम स्टेशन है उसके वेटिंग अरे मेरा इंतजार कराओ ट्राम स्टेशन कैमेरा 24, रागिनी वही पर है, Sir उसके नजदीक आने वाला एके ही होगा कौन है? कहां है? चेक, चेक अब कहां से मिलेगा दूसरा फोन ट्राम ने रागिनी के व्यू को ब्लॉक कर दिया ट्राम की दूसरी तलब क्या हो रहा है पता नहीं, Sir वाह, क्या चाल चली है मेरे दोस्त बहुत पढ़िया एके पीछे बोड कर देखा ब्रेट कर रसाइन बोड के पास चाओ हाँ, ओकी पीछा करो उसका बेडा टर है अंदर चाह रहा की नहीं गो, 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 येस, Sir वो मिली क्या? नहीं, Sir, एक प्रोब्लम है आपको विडियो भेज रहा हो वेल प्लेड माइ फ्रेंट टरोब्लम वीडोल, आपके इड़ीघ य्टी वीड़ी़ वीड़्लम वीड़ी़ वीड़ी़ वक कर दोता कि दो हम कि रेवी कि मर कि ये झीयाँ नहास जहा sn झाव हम झाल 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 जातर उसे एक्स्ट्रीम सिग्निफिकंस, अब तर यू आरियन, थैंक यू सिरू मुझे यकीन नहीं हो रहा, आप कैसे उनके जहांसी में फंस गए हजारों तुष्मनों का मैं अकेला सामना कर सकता हूं मगर सच्चा तोस्त कब खतारी पे उतरे ये समझना बहुत ही मुश्किल है क्योंकि शक तोस्ती के नियू हिला देता है और ऐसी तोस्ती को निभाना किसी मौत से कम नहीं आज तक मैंने आपसे कभी कुछ नहीं चाहा कभी मांगने की जरूरत ही नहीं हुई लेकिन आज पहली बार आपसे कुछ मांगने जा रही हूँ जिसने आपके सौथ ये धोका किया उससे बदला जरूर लेना अब हम दोनों के बीच होगी महा जंग आरियन अपनी शातिर चार चलना शुरू करेगा काले कारनामों की लंबी फैरिस्त्व लोगों के सामने रखेगा सिटनी का आथकोएक, प्लुटानिक बॉंब ब्लास्ट और अब इंडिया में होने वाले हैं मैनमेड आथक्वेक्स हमारे पास इस बात के सुबूत है सर कि काउंटर टेरिस्कॉर्ट का एक बहुत बड़ा ओफिसर इन सब के पीछे है सर अनसारे गुनाहों का ठीक राओ मेरे सर पे भोड़ेगा और उसका नाम है अजय कुमार सर, I'm back to differ मैंने एक के से परसनली ट्रेनिंग ली है उन्होंने हमें लड़ने से ज्यादा कानून और न्याएं के बारे में बताया और सिखाया मुझे लगता है कि कहीं कुछ तो गरबर है ऐसा मेरा मन कह रहा है सर facts, statistics और numbers पर ध्यान दो Mr. भरत तुम्हारा मन क्या कहता है उसके उपर ज्यादा मन मत लगाओ जो तुम्हारा काम है वो करो मत भूलो तुम आफिसर हो ओके सर लोज एंफोर्स्मेंट एजिंसी की पूरी टीम को मेरे पीछे लगा देगा दुनिया की सारी एजिंसी इसको उसके पीछे लगाना चाहिए I agree to that मैं इसे रेड अलर्ट एमेर्जिंसी अनाउंस करता हूँ मझे मोस्ट वांटेड क्रिमिनल बताएगा और मेरे पीछा सी देशों की एजिंसी को भेजेगा ये युत भूमी है कृष्ण ने कहा अरजुन से यू न प्यार चता दुश्मन से अब तू अपनी कोई भी चाल चल मेरे दोस्त मैं तयार हूँ अब क्या चाल चलेगा मेरे दोस्त और कितने दिन इंतजार करेंगे हम लोग तुमने हमसे वादा किया था कि तुम पांच तिन में इंडिया में आर्थ्वेक करवाओगे तुम्हारे कहने पर मल्टिनैशनल को ये प्रोजेक्ट दिखा कर हमने हजारो करोड पैसा एडवांस लिया है और उन्होंने दवायों और मटीरियल के प्रड़क्शन बढ़ा दिये हैं हमने तुम्हारे अकाउंट में बीस हजार करोड ऐसे ही नहीं डाले हैं फिर सोच लो तुम्हे काम कर पाओगे हमने वो वेपन ड्राइव अक्टिवेट कर लिया है नॉटिंग कें स्टॉप अस सार हमें रुक ना पड़ेगा आगे बहुत च्राफिक है सार तो फिर रिवर्स लो पीछे भी जगे नहीं है सार माफिया से मीटिंग के बारे में गर सीटियस को पता चल गया तो यहां जान आफ़त में फसी है और तुम्हें इस मीटिंग की पड़ी हुई है यह जाम नहीं ट्राप है एके वो हमारी तरह नहीं है जो पीछे से वार करेगा सामने आके माथे पर गोली मारे का वो शिकारी शिकार को फोन कर रहा स्नाइपर एर 96 900 मीटर रेंज 3 किलोमेटर विंट स्पीड क्लियर हेडशोट गोली चली खोपड़ी ओड़ी मेरे दोस्त टॉक बिजनस माइ फ्रेंड वेबन को रोकने के लिए मुझे तीन सवालों की जबाब चाहिए डिक्रिप्शन कोड कहा है वेबन को कहां पर कार्ड कर रखा है और वेबन को किस सैटलाइट स्टेशन से लॉंच करोगे तुम हसते हुए भी कमीने लगते हो तुमारी हसी का रास मैं जानता हूँ बुलेट प्रूफ कार है ना कितना भी स्ट्रॉंग पॉलिकार्बोनेट क्लास क्यों ना हो अगर साथ बार एक जगे पर शूट किया जाए तो वो भिखर जाता है यह तू भी जानता है और मैं भी जानता हूँ क्यों उड़ गया ना तेरे चेहरे का रंग बेटा मेरा प्लान किया हूँआ ट्राफिक जैम तीन मिनिट में खुल जाएगा चल मुखोल गाडी को आगे पीछे करते रहो यह साफ एक ही जगे निशाना ना लगे ग्लास के मस्बूती सिर्फ आईटी परसंट रहेगा यह साफ केप मोविंग केप मोविंग वो गोली कहा से जला रहा है कहा है वो कहा है वो एक है सामने आओ बात करते हैं सामने वाली बिल्डिंग में स्वाट इल को भेजो कुछ करो आर एन वसबूती सिर्फ 40 परसंट रह गई है आर एन, कुछ करो एके, सामने आओ बात करते है सार अब सिर्फ 20 परसंट है एके, हम बात करते है रा क्या कर रह रह तूँ क्या सुरे प्रूप्र? अब सिफ 10% है सार वो बचने ना पाए एके यहाँ नही है, सर्थ! ये कैसे हो गया? बाल मीटरी इस क्रियर, एके कही नही है? डाम इट, यावास कैसी है? कहां से आरी यावास? कहां से? कुछ करो, और यान! वह आप निकालो हमें! अरी, चलाओ! क्या बोलता है? कुछ करो! अरी, चलाओ! ग्लास चूटने वाला है, सर्थ! अब गया तू! इसके लिए मतुपे चोड़ो बनाए! यह नहीं! आज मौत चूखर चली गई! पर क्या वो वापस आएगा? तुम्हे ने तो उसे इंविटेशन दिया कि सामने आओ बात करते हैं, हां? जब बुलाया है तो आएगा नहीं, वो सरूर आएगा! रिलाक्स, इस वाच को पहन लो, जैसे ही एके तुम्हारे बास आएगा, इसे जोर से दबाना, उसी वक्त मेरा अलाम बचेगा, और मैं तुम्हारी मदद के लिए पहुँच आऊँगा! प्रागिनी में इस बिल्डिंग में जा रहा हूँ, शौन से वेपन्स की डीटेल्स लेने, इस चिप की मदद से, थर्मल इमिजिंग कैमरा में, मैं तुम्हें औरेंज कलमें देखूँगा, और बाकी सब येलो कलम है, मेरे आगे कितने लोग हैं, और वो लोग कहां कहां से तुम मुझे गाइड करोगी, ठीक है, ठीक है, जैसे तुम ये बटन दबाओगी अंदर के सारे CCTV कैमरा ताज सेकंड के लिए बंद हो जाएंगे, पिना तर ये सब कर लो कि ना, आपकी टीम के लिए ये आज तक एक काम रहा होगा, लेकिन मेरी लिए ये जिंदगी है, मु इस ऐता लगाले का उसे बीच शॉन से वुच țीटिल्स लेकर भी या आख़ा होगा, प्रॉपकोष 9 मिनिट पर सेंट करताओ के लेफ़े लेफट में थे कमांडो है, जो, प्रॉपेत काफी सारे लोग आ रहे हैं सर, सर रागीनी, सीसी टीव का रेमोट उठाओ इसे दबाते ही यहां की इमेज बदर जाएगी हाई, शॉन रागीनी, दबाओ देख शॉन, मेरे पाद सिर्फ पांच मिनिट है तुझे मेरे सवालों के चवात देने होंगे शराफत से बोलेगा या जबान खीच के बाहर निकालो तो तू मुझे मजबूर करेगा, यह मेरा लब है यहाँ ना जाने कितनी लोगों को मैंने मौत के घाट उतार दिया है तू मुझे क्या मारेगा अब है मैं वो शेर हूँ जिसकी ताहाड से बड़े बड़े चानवर कापते है इसके पीछे का साइंस मुझे पता है जोने यह साइंस नहीं पता, उनके लिए यह दर्द से शुरू होकर दर्द पर खतम होता है मगर सब कुछ पता होने के बावजुद तेरे चेहरे पर दर्द से पहले डर साफ साफ दिखाई दे रहा है और जो डर गया, समझो मर गया दर्द हो रहा है, मा की आदा रही है अभी असली लोरी तुने सुनी का है बे अभी तो तेरे जिसम की एक एक नस्थ कटमी बाकी है रगों में तोडने वाला खून ठंडा पड़ रहा ना ये तो सिर्फ चिसमानी दर्द है एक और दर्द होता है जब हम किसी को जी जान से प्यार करते हैं जब हम आख बंद करके किसी पर भरोसा करते हैं जिसके लिए कभी भी अपनी चांद देने से मूँ नहीं मोडते जब वो हमारी पीट पर खंजर भोगते हैं तब चिसम ही नहीं सीना भी चलनी हो जाता है क्योंकि दोस्ती में खत्तारी से बड़ा कोई तर्द नहीं रोचोनियम वेपन के एक्स्प्लोजन को रोखने के लिए नताशा का लिखा हुआ डिक्रिप्शन कोड कहा है कहा है टेस्क? कहा है रखी है? चल बोल! बोल! वो आरियन के पास है ये बाव मिन्या में कहा भटने वाला है कॉडिनेट से है, टाइमेस मत कर जल्दी बता 38.7041 डिडिरीज नॉस लैटिटिटूड 77.1024 डिडिरीज इस लोगिटूड शॉन की घड़ी से एमरजेंसी कॉल आ रहा है सर जल्दी से हेड़क्वार्टर्स जाना होगा ज़रूरत नहीं शॉन को जो घड़ी मैंने दिये है, वो अलाम वाली घड़ी नहीं है इस अ डेटोनेटिंग बॉम कॉनसा सैटलेट स्टेशन, जल्दी बॉल वो बॉम उसके 10 मीटर के रेडियस में ब्लास्ट होगा वो कॉनसा सैटलेट स्टेशन से लॉन्च होगा जल्दी बॉल, जल्दी बॉल उस बॉम के धमाके में शॉन के साथ साथ एके भी मरे का शॉन, टाइम इस रॉनिंग आउट कॉनसा सैटलेट स्टेशन, बॉल कितना भी जोर लगा ले, इस बार उसकी हर चाल नाकाम्याब रहेगी आर्यन से कोई नहीं जीट सकता एके रागनी, क्या हो मेरा दम गुट रहा है तुम्हें कुछ नहीं होगा सास पूल रही है तुम्हें कुछ नहीं होगा, रागनी कर दो कोई तुम्हें मराजो, यहें कोई, टो जिल्दी आजाओ एंध। कर दो कर दो जल्दी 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 हाँ चलाओ इस बढ़ आरख निए लगा मुट रहेए जल्दी कर दो मुझ चुमान लाकापती कर दो तुम्हे कुछ नियोगा राकिनी, I'll take you to the hospital तू ठीक है ना पूपरवाला कब किस रूप में अगर मदद करे बतानी शाइद इस बार अमारे पच्चे के रूप में आया है होल्ड ओन आप बताएंगे यह सब अगया है हाँ हाँ हम जानना चाते हैं दिस इस एके अजय कुमार Most Wanted Terrorist मासूम बेगुनाहों को मारने वाला एके, एके, किसी दूसरे आस्पिटल नहीं चलो वो इंसानियत का दुश्मन है FBI, CIA, Interpol, Europol, CTS, CBI, SWAT दुन्या फरकी पुलिस और Law & Order Organization ढून रही है इस इंटरनाशनल मुझरिम को मुझे शक करा रहे है बस पहुँच के रागिनी रागिनी सूसी रिमोर्टो मुझे तो चलो बाहर खेल दे क्या तुम अब ठीक हो? यह.. फिलिंग बेटर यह अब ठीक है यह डी हाइडरेट हो गई थी इनका खयाल रखना और इन्हें आराम की जरूरत है जैफरी बच्चों से कहे शोर ना मचाएं प्लीज कहां जोता है कि अजय कुमार नाम का यह मुझरिम कापी बिलिम से परान है वो एक देश द्रोही है दुनिया में आतंक फाथ भैला रहा है क्या बच्चों मैं तोड़ दूगाई मैं अब यहाँ मांक सूजी शोर मचाना बंद करो यह लो अजय कुमार उर्फ एक एक इंटरनाशनल क्रिमिनल है जिसकी तलाश पुलिस कर रही है अगर आपके पास इसके बारे में कोई भी इंफर्मेशन है तो नीचे दिये गए नंबर्स पर कॉंटाक्ट करें तुम ठीक हो ना जब मकसद सही हो तो भगवान भी साथ देता है यही कहा था ना तुने तो कहा है तेरा भगवान मुझसे टर कर अपनी पतनी के साथ भागता फिर रहा है सही कहा तुने मेरे दोस्त मैं भाग ही रहा हूँ मागर तुझसे टर कर नहीं बलकि तेरी और तेरे खिलाफ तुझसे बदला लेने रोक सके तो रोक ले कितनी बार तुझे समझाओं ये इमानदारी, सच्चाई, न्याए, उसूल, आदर्श इनसे कुछ नहीं होता होता है तो सिर्फ पावर से सच्चाई, इमानदारी, न्याए, धर्म इनका इस्तेमाल तु अपने मतलब के लिए करता है और मैं लोगों की भलाई के लिए करता हूँ देख दे, इस खेल में चीत तेरी होती है या फिर मेरी मेरे दोस्त तु हार चुका है तीसरा प्लुटोनियम वेपन भी मैंने अक्टिवेट कर दिया जिसे पांच घंडे के बाद ब्लास्ट होने से कोई नहीं रोक सकता कहम मेरा है लेकिन दुनिया जानती है कि एके ने बॉम प्लांट किया है अब तु मोस्ट वॉंटेड टेररिस्ट है वो इतिहास लिखने के बारे में सोच रहा था न और मैं यहां तेरा भुगोल पतलने चाहरो सुबह होते ही दुनिया के नक्षे से इंडिया का नामों निशान चाहेगा बड़ा चला था धर्म की रक्षा करने पैसा होगा मेरा और मौत होगी तेरी हजारों लोगों की मौत का सिमिदार बनेगा तू अगर तू इस ब्लास्ट को रोकना चाहता है तो तुझे मेरे फिंगर प्रेंट्स की जरूरत पड़ीगी मगर मैं तो देश छोड़ कर जा रहा हूँ दुनिया के 8560 किलोमीटर रेडियस का कंट्रोल अब मेरे हाथों में है तो अब मैं तुझे चैलेंज देता हूँ बिल से बाहर आ और जो कर सकता है कर एके तू हार के आ क्या हम हार गए भले ही पूरी की पूरी दुनिया तुम्हारे खिलाफ हो जाए हालात मुश्किल हो जाए और चीख चीख कर तुम से कहे कि तुम बुरी तरा हार चुके हो मगर चब तक तुम्हें अपने आप पर भरोसा है तब तक कोई भी कहीं भी और कभी भी तुम्हें हारा नहीं पाएगा Never Ever Give Up तुम्हें मेरी बात ध्यान से सोनो रागी नहीं यह मेट्रो जंक्शन का स्टार्टिंग पॉइंट है इसे लाज स्टेशन पहुंचने में पूरे तीन घंटे लगेंगे उन तीन घंटों के अंदर-अंदर अपने काम को अंजाम दे कर आखरी स्टेशन पर मैं तुमसे मिलूँगा रागीनी, सिर्फ एक बात का खयाल रखना तीन घंटों के अंदर तुम मुझसे हर हाल में मिलने वाली हो उससे पहले तुम किसी भी स्टेशन पर उताना मत ठीक है झाल हेलिकॉप्टर तैयार रखो सर एके को सॉवेलिंस कामरास बे देख लिया गया है एके को मैसेडोनिया स्कुएर पर देखा गया है वो मिल गया सर there he is एके हमारे करीम है एके ने पहली बार गलती कि इससे पहले कि वो इस बात को समझे उससे पकड़ो को स्वार्तीं, गर ठाफ जट रीए इस नंदिए से नी सबकर कर नहीं है आदीजी अ आगो रोगोव गरूपक ठीक हरती दो दामिट यहां पर हो क्या रहा है कमान जवाब क्यों नहीं देते आं समी एक यहां नहीं है सर उसने वीडियो में से छोड़ा है क्या बोल रहा है गड़ गड़ा रहा है यहार रो रहा है या फिर अपनी बे गुनाही का सबूत दे रहा है आप लोग उने जो विल्द आम मुझ पर लगा हैं वो सब सच है और यूर डेटाबेस इस रॉंग मैने कई संगीन को ना किये हैं आगे और भी करूंगा आपके वफादार आर्यन इमानदार आर्यन और सिंसियर मिस्टर आर्यन को दो गंटे के अंदर मौत के खाट उतारोंगा बचा सकते हो तो बचा लो माइ फ्रेंड आम कमिन फर यू माइ फ्रेंड वेल प्लेट आर्यन अफवो चम आइड गाइज्छ वह मुझतक पहुची नहीं सकता है अगे अज़ता है आइए अंदर चलते सब्स्क्राइश आपटो दो चलोचलोचलोचली करो कवर दो कवर इमप मैं फ्रींड यूट आम कंड़ का यू मेरा टाइम चार्ट के मदद से एक है आपको ट्राक कर रहा है इस गॉइंग फॉर खेल, केरफुल सर् आरियन, यॉर नॉट गॉइंग अनिवर, तुमारी जान को खत रहा है इसलिए तुम चॉबिस घंटों के लिए हमारे प्रोटेक्शन मेरा होगे इसमें तुम्हारी भलाई है, प्लीज कॉपलेट सर, एक एक गेम खेल रहा है मेरा मन कह रहा है कि वो कोई बड़ी चाल चलने वाला है मेरी बात का यकिन कीजिए सर् एक्स्कूज मी सर, फाक्स, स्टैटिस्टिक्स इस सब चीजों पर ध्यान दीजिए आपका मन क्या कहता है इस पर हम लोग इन्वेस्टिकेशन तो कर नहीं सकते है ओफिसर की तरह बात कीजिए तुम्हारे लिए हाई सेक्योरिटी ज़रूरी है आर्यन हमारे साथ है सर, इनकी सेक्योरिटी की जिम्मेदारी हम पर है मेरे हाथ धुलवा दे ना सरी, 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 गथे कहीं के मैं तेश छोड़ कर जाना चाहता था तुम 24 घंटे हमारे प्रोटेक्शन में रहोगे मगर उन्होंने मुझे इस बेल्डिंग के अंतरपंद कर दिया वाट अमाय मेसिंग वाट अमाय मेसिंग आपके टाइम चार्ट के मदद से एक है आपको ट्राक कर रहा है सर मैं कहां जाने वाला हूँ उस टाइम चार्ट को उसने हैक नहीं किया बलकि कहां कहां गया उस टाइम चार्ट को उसने हैक किया ऐसा करके वो पता लगाएगा कि मैं कौन-कौन से सैटेलाइट स्टेशन कहा था ही इस ट्रैकिंग बाकवर्ट्स हारियन नहीं यहां टाइम चार्ट आफ कर दिया यहां अन कर दिया ब्लैक स्पॉट कितनी देर के लिए टाइम चार्ट आफ किया गया होगा दो घंटे रेडियस कितना होगा तीस किलोमेटर इन दो घंटों में तीस किलोमेटर के अंदर-अंदर किसी भी एक सैटलेट स्टेशन से वेपन अक्टिवेट किया होगा ऐसे कितने स्टेशन होगे पचास 50 stations को cover करने में कितना वक्त लगेगा तीन घंटे तीन घंटों के अंदर क्या 50 satellite stations को cover कर सकता हूँ कभी नहीं कर सकता फिर वो क्या करेगा क्या करूँ, क्या करूँ वहाँ High Power Hub से चलने वाला satellite station है सर्फ High Power Hub High Power Hub तीन घंटे के अंदर 50 satellite stations को cover नहीं कर सकता लेकिन 50 satellite stations को बिजली देने वाले 10 High Power Hub को बंद कर सकता हूँ कौन सा Power Hub है एक ये नहीं जोनता एक एक करके सारे Power Hub बंद करेगा कमाल की चाल चली है मेरे दोस्त वेपन लॉंच होने में कितनी देर है तीन घंटे जल्दी लॉंच करो टाइम चेंज करने के लिए आपको अपना फिंगर प्रिंट्स और बायोमेट्रिक देना होगा सर आपको खुद यहां आना होगा सर एक छोटा सा काम तुम लोगों से नहीं होता तुम उसकी तैयारी करो मैं पहुँचता हूँ आम उन माई वे आरियन सर एकेस बिल्दिंग की गेट तक पहुँच चुका है मेरा यहां रहना सेफ नहीं है सर जल्द से जल्द मुझे यहां से शिफ्ट कीजिए सर कमांडोस जानते हो सबसे बदनसीब कौन होता है वो नहीं जो अपने मरने की वजय नहीं जानता बल्कि वो है जो मौत सामने देखकर पहचान नहीं पाता सर स्टेटल्स एके ने दो पावर हप्स स्विच आफ कर दिये है सर हारियन भहां से निकल चुका होगा उसकी अगली चार्ड क्या होगी वेपन को ब्लाक्स करने के लिए टाइमंग बदलना होगा मौ फास्टा वो वक्त से पहले धमागा करने की कोशिश करेगा अगला पावबा हप बंद करने के लिए पंद्रफ मिनिट लगेगे कि को फास्टा सर आपने पंदरा मिनिट कहा लेकिन एक एने तो पांच मिनिट में बंद कर दिया उसे भनक लग गई है कि हम टाइमिंग बदलने जा रहे हैं स्पीडिंग इट आप अगर वाकरी भगवान उसका साथ दे रहा है तो वो किसी तरह पावा हब को ढूंड कर उसे बंद कर देगा और वेपन को ब्लास्ट होने से रोग देगा और फिर वो जीत जाएगा मेरा हुकुम का एक का वोट अमाइ मिसिंग वो सीसी टीवी फुटेज में अकेला है तो इस वक्त रागनी को कहा होना चाहिए सोच सोच आर्यान एक एक की तरह सोच इसका मतलब है कि वो एक ही जगा पर नहीं है वो प्रेगनेंट है बस में नहीं जा सकती धेंक लाइक आजाए कुमार हाँ ट्रेन इस वक्त कितनी मेट्रो ट्रेन्स चल रही है 41 ट्रेन्स चल रही है सर इन ही ट्रेन्स में से किसी एक में होनी चाहिए वो धूंडो उसे अपने सीक्रेट सोसाइटी साइबर वोइंक को अलाट करो हर एक स्टेशन में अनौंस करवा दो कि अब एक इस दुनिया में नहीं है एक इस शॉट और किल्ट बाई थे स्पेशल फोर्सस एक इंटरनाशनल क्रिमिनल एक को स्पेशल फोर्सस ने गोली मार दी है कहा जाता है कि वो काफी टाइम से फरार था और आज वो स्पेशल फोर्सस के हाथ लग ही गया एक इस फील्ड कमांडर थो और एक मिलिटरी ओपसित है टीवी चैनल वेबसाइट को हैक करने को काओ उस न्यूस को ऑनलाइन जो भी लोग देख रहे हैं उनकी डिटेल्स भेज़ो कहा जाता है कि एक इंसानियत का दुश्मन ही नहीं देश द्रोही भी है और वो एक गदार है चलती हुई ट्रेन में कितने लोग देख रहे हैं 54 पैसेंजर्स ऑनलाइन देख रहे हैं सर उन 54 डिवासिस को हैक करके उनका वेब कैम फीड भेजो एक्स्क्यूज मी, कें यू हेल्प मी सिक्स्थ पावर हब मद हो चुका है सर बश्युका हुए उच्छब। एक्स्कुज मी लब काव किया है मैं पावर ट। के लप में ये लब टॉटब। यह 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 यू क्या है क्स्क्या है जोग इस लीडि़ इस क्वारोओ ओक्या एक्ष्ब। इस पावरहब दूंश ते लोग। अब एंपन लगनी हूा! Barbara हूा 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 अब तेरे पास सिर्फ 15 मिनट बचें और सिर्फ एक पावर हब है मगर मेरे पास वो पावर है जो तुझे वहीं के वहीं रोक सकती है तेरी पत्नी, रागिनी, बेचारी को समझ ही नहीं आ रहा है कि अपने हालात पर रोए या फिर देरे सिंदा होने की खुशी मना है एए, वोड़ मैं हीरीग गाड़ी को ब्रेक मरा गया, डर के मारे तुम्हारी धड़कने तेज हो गई उसकी आवाज मुझे यहां तक आ रही प्रूफ, लो बात करो हे, तुम तु सिंगर हो ना चलो गाओ मुझे उसका चैरा दिखाओ तुम्हारे अंदर का एजेंट कभी नहीं मरेगा अगर तु अपनी चका से हिला ना तो यह सिंदकी में कभी का नहीं पाएगी जहां है मेरे दोस्त वही रहे तुम्हारा पती क्या करेगा दो आप्शन्स है या तो वो दुनिया को बचाएगा या फिर चुप चाप वही रहकर तुम्हें और तुम्हारे बच्चे को बचाएगा तीसरा अप्शन भी है वो तुझे तडपा तडपा के मारेंगे मैं कुछ समझा नहीं रागनी मगर तुम्हारी हिम्मत की दाद देता हूँ I'm fascinated इस हिम्मत का रास क्या है तू नहीं समझेगा जब भी तू मेरा नाम लेता है न रागनी रागनी कहता है सिर्फ एक बार मेरा पूरा नाम लेकर देख तब तुझे समझ में आएगा कि मेरी हिम्मत का रास क्या है मेरा पूरा नाम है रागनी अजय कुमार अपने चेहरे की ये जूटी हसी बचा कर रख क्यूंकि तुझे मरते वक्त पानी भी नहीं मिलेगा मुझे दिया हुआ वादा पूरा करने के लिए वो मौत के मूँ से लौट आए तो क्या तेरी चेता जलानी नहीं आएंगे काल्स क्या हो रहा है ये आवास कैसे थी रिपोर्ट को लो जल्दी देखो वो कहा है जलेगी रावन की लंका बजेगा हमारी जीत का डंका कितनी भी मुश्किलें आएं हम नहीं हारेंगे तुने गाने को कहा था ना अब तेरा बाजा बजेगा पॉइंट सेक्स मिलिसेकंड लगेगा मुझे स्ट्रिगर को तबाने में तू गोली चलाएगा तो मैं भी चलाऊँगा और तू जानता है आज तक हम दोनों का निशाना कभी नहीं चूका तो आज आज मुकाबला होई जाए मैं टू मैं साड़े चार मिनट में वेपन ब्लास्ट होगा साड़े चार मिनट पंधरा साल की ट्रेनी बीस साल की दोस्ती देखते हैं क्या नियाए जीतेगा या फिर आरियन जीतेगा तू कहां मारेगा ये मैं जानता हूँ और मैं उसे कैसे रुखूंगा ये तू जानता है दोस्ती थी ना पक्की दोस्ती जब एक दोस्त दोस्त को धुका देता है तो उसके दिल में खौफ पैट जाता है चलाज तुझे खतम कर देता हूँ तेरा खौफ खुद खुद खतम हो जाएगा झाँछा झाँछा ना यह खुद Sबस्टार देता हूँ यह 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 जनननन सर्वा roller कर दो कर दो यठा कर दो दो अभा कर दो कर दो हुआ हुए आजय का probability धिन कमें से अविध हुआ हुआ ह visão आजको कि अरना अट अरक सब्सक्झरेन यजए चाह पिलिखे ہूय टिरूफिन लिरूप हुट मैं टो हुटifier दो हुटिसा लिएुरी ते लिए Dop देख देख तो ची बयुई सा दुझा तुंगा दो는 हो सान दूपा दुझा तुझा एफा दुझा जोरा आप ईबद दूदुदया हाथ मिला ले मेरे दौज ये अर्थ देख हो जाने दिर मैंने इसके लिए बीस हजार करोन लिये आज भी इस दुनिया में बुराई की हार होती है और सच्चाई की फते होती है ज्याई ही चीतता है हमेशा नताशा बीबी पापा तुम अम्मी को नहीं बताएंगे तुम ही पूछ लो वाट्स नेक्स्ट आगे क्या पारेमान्दार और काम्याबिन साथ पारेमान्दार और काम्याबिन के पीछे उसकी पत्नी का हाथ होता है क्योंकि पत्नी अपने पती पर पूरा यकीन करती है